नमस्कार दोस्तों स्वागत है मेरे संस्कार चैनल में दोस्तों अगर आप अपने जीवन में कुछ अच्छा सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा नवरात्र का आठवा दिन जाने मा महागौरी की पूजा विधी, मंत्र, भोग और कथा पूजा की जाती है आठवे दिन महागौरी की पूजा देडी के मूल भाव को दर्शाता है देवी भागवत पुराण के अनुसार, मा के नौरूप और दस महा विध्याएं सभी आदिशक्ती के अंश और स्वरूप है लेकिन भगवान शिव के साथ उनकी अरधांगिनी के रूप में महागौरी सदैव विराजमान रहती है इनकी शक्ती अमोग और सदा फल्दाइनी है नवरात्र की अश्टमी तिथी को विशेश महत्व रखती है क्योंकि कई लोग इस दिन कन्या पूजन कर अपना वरत खोलते हैं आईए जानते हैं कि मा महागौरी के बारे में विशेश बाते इस तरह मा का नाम पड़ा महागौरी दोस्तों, देवी भागवत पुराण के अनुसार देवी पार्वती का जन्म राजा हिमालय के घर हुआ था देवी पार्वती को मात्र आठ वर्ष की उम्र में अपने पूर्वजन्म की घटनाओं का आभास हो गया था और तब से ही उन्होंने भगवान शिव को पती रूप में प्राप्थ करने के लिए तपस्या शुरू कर दी थी अपनी तपस्या के दौरान माता केवल कंदमूल फल और पत्तों का आहार करती थी बाद में माता ने केवल वायू पीकर तब करना आरंभ कर दिया तपस्या से देवी पारवती को महान गौरव प्राप्थ हुआ था इसलिए उनका नाम महागौरी पड़ा इस दिन दुर्गा सब्तश्ती के मध्यम चरित्र का पाठ करना विशेश फलदाई माना जाता है दोस्तों, माता की तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने उनसे गंगा स्नान करने के लिए कहा जिस समय मा पारवती स्नान करने गई तब देवी का एक स्वरूप शाम वर्ण के साथ प्रकट हुई जो कौशी की कहलाई और एक स्वरूप उजजवल चंदर के समान प्रकट हुआ जो महागौरी कहलाई गौरी रूप में माता अपने हर भक्त का कल्यान करती है और उनको समस्याओं से मुक्त करती है जो व्यक्ति किनही कारणों से नौ दिन तक उपवास नहीं रख पाते हैं उनके लिए नवरात्र में प्रतिप्दा और अश्टमी तिथी को वरत रखने का विधान है इससे नौ दिन वरत रखने के समान फल मिलता है दोस्तों, ऐसा है मा का स्वरूप देवी भागवत पुराण के अनुसार महागौरी वर्ण कूर्ण रूप से गौर अर्थात सफेद है और इनके वस्त्रव आभूशन भी सफेद रंके है मा का वाहन व्रिशब अर्थात बैल है मा के दाहिना हाथ अभ्यमुद्रा में है और नीचे वाला हाथ में दुर्गा शक्ती का प्रतीक त्रिशुल है महागौरी के बाएं हाथ के उपर वाले हाथ में शिव का प्रतीक दमरू है दमरू धारन करने के कारण इन्हें शिवा भी कहा जाता है मा के नीचे वाला हाथ अपने भक्तों को अभय देता हुआ वर्मुद्रा में है माता का यह रूप शांत मुद्रा में ही द्रिश्टिगत है इनकी पूजा करने से सभी पापों का नश्ट होता है दोस्तों, भोग में मा को चढ़ाएं यह चीज देवी भागवत पुराण के अनुसार, नवरात्र की अश्टमी तिथी को मा को नारियल का भोग लगाने की पन्रप्रा है भोग लगाने के बाद नारियल को या तो ब्राहमन को दे दें अन्यथा प्रशाद रूप में वितर्ण कर दें जो भक्त आज के दिन कन्या पूजन करते हैं, वह हल्वापूरी, सबजी और काले चने का प्रसाद विशेश रूप से बनाया जाता है महागौरी को गायन और संगीत अतिप्रिय है भक्तों को पूजा करते समय गुलाबी रंग के वस्त्र पहनना चाहिए गुलाबी रंग प्रेम का प्रतीक है एक परिवार को प्रेम के धागों से ही गूट कर रखा जा सकता है इसलिए नवरात्र की अश्टमी को गुलाबी रंग पहनना शुभ माना जाता है पूजा करने से होती है सौभाग्य की प्राप्ती दोस्तों, जो भक्त इस दिन कन्या पूजन करते हैं वह माता को हलवा वचना के प्रसाद का भोग लगाना चाहिए इस दिन कन्याओं को घर पर बुलाकर उनके पैरों को धुलाकर पूजन करना चाहिए रोलितिलक लगाकर और कलावा बांध कर सभी कन्याओं को हलाफ, पूरी, सबजी और चने का प्रशाद परोसें इसके बाद उनसे आशिरवाद लें और समार्थ्यनुसार कोई भेंट वधक्षिना देकर विदा करना चाहिए ऐसा करने से भक्त की सभी इच्छाएं पूर्ण होती है और स्वभाग्य की प्राप्ती होती है मा का यह रूप मोक्षदाई है इसलिए इनकी आराधना करने से असंभव कार्य भी संभव हो जाते हैं दोस्तों आज का ये विडियो आपको पसंद आया है तो चैनेल को लाइक और सबस्क्राइब जूर करे ताकि आने वाला विडियो आपके पास सबसे पहले पहुँचे विडियो देखने के लिए धन्यवाद मिलते हैं निक्स्ट विडियो में थैंक्स और वाचिन